हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। तो सर्दियाँ आए और गाजर का हलवा ना बने, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए, मैंने आधा किलो लाल गाजर लिया है। इसको हम छील के काट लेंगे। तो ये देखिए, मैंने काट लिया है। अब इसे हम कद्दूकस करेंगे। तो देखिए, मैंने कद्दूकस भी कर लिया। अब इधर चढ़ा दिया था मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए तो कढ़ाई गर्म हो गया, इसमें डालेंगे हम गाय का देसी घी। तो घी भी हमारा गर्म हो गया है। इसमें हम ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करेंगे। तो ये ड्राई फ्रूट्स मैंने लिया है। इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आपका मनपसंद जो भी ड्राई फ्रूट्स हो आप ले सकते हैं। तो मैंने ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लिया है। अब इसी घी में हम डाल देंगे कद्दूकस किया हुआ गाजर। तो सारे गाजर को मैं इसमें डाल दूँगी। अब इसे हम अच्छे से फ्राई करेंगे। तो गाजर को हमें अच्छे से भूनना है। तो इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं। तो देखिए ये गाजर हमारा पानी छोड़ दिया है थोड़ा थोड़ा। इसे हम अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक इसका पानी सूख ना जाए। हम इसे ढककर पकाएँगे तो ये जल्दी पकेगा। तो देखिए लगभग गाजर हमारा पक गया है, पानी पूरा सूख चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक लीटर दूध। जितना गाजर हो उसका डबल दूध डालेंगे तो अच्छा बनेगा। तो आधा किलो गाजर था मेरा तो इसमें एक लीटर मैंने दूध डाला है। इसे हम अच्छे से चला लेंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बता रही हूँ, बहुत ही इजी तरीके से, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाएगा। तो दूध जब तक सूख नहीं जाता तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। बीच बीच में इसे चलाना ज़रूरी है ताकि ये कढ़ाई में ना चिपके। तो देखिए इसे चलाते रहिएगा। तो आधा दूध हमारा सूख चुका है। अब हम इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे। तो ये देखिए दो पाउच मैंने लिया है मिल्क पाउडर का। इसको हम इसमें डालेंगे। बहुत लोग इसमें खोया भी डालते हैं, तो मेरे पास खोया नहीं था तो मैं मिल्क पाउडर का यूज कर रही हूँ। इससे भी इसका स्वाद बहुत बढ़ जाएगा। तो मिल्क पाउडर को हम अच्छे से मिला देंगे।
अब हम इसमें स्वाद अनुसार चीनी डालेंगे। सारी चीज़ों को हम अच्छे से चलाएँगे। तो देखिए, सारा मिक्स हो गया है और गाजर का हलवा हमारा तैयार हो गया है। थोड़ा इसे हम और सुखा लेंगे। तो जो ड्राई फ्रूट्स मैंने फ्राई किए थे उसे हम डाल देंगे। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हलवा बहुत ही जल्दी मतलब आधा घंटा में बन के तैयार हो जाएगा। तो अच्छे से मिला लेंगे हम। ऊपर से हम थोड़ा सा घी और डाल देंगे ताकि टेस्ट और बढ़ जाए। अच्छे से हम मिला लेंगे इसे। तो देख सकते हैं हमारा हलवा बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे गर्मा गर्म खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो देखिए, अगर आपको हमारा recipe पसंद आता है तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।